Bihar में दो जगहों पर उपचुनाव के बाद जिस प्रकार से tarapur और kusheshwarasthan में विधानसभा का उपचुनाव का प्रचार प्रसार जिस प्रकार से जारी था पिछले एक महीने से, वह अब थम थम सा गया है। आज परसों वोटिंग होगा, उससे पहले जो नियम और कानून है वह आज ही प्रचार और प्रसार पर रोक आज शाम से लग गई है। उसके बाद फिर जिस प्रकार से तमाम नेताओं की जो बयानबाजियां हैं वह थमने का नाम नहीं ले रहा है, वह जारी रहेगा। भले ही उन दोनों विधानसभा सभाओं में प्रचार प्रसार करते हुए नेता नहीं नजर आए, मगर इन कल, आज और कल के समय में देखेंगे कि किस प्रकार से नेता कई कुछ न कुछ ऐसे बयान देते रहेंगे जिससे कि राजनीति का माहौल और भी गर्माता रहेगा। इसी के बीच chirag paswan के ऊपर चकाई से जो विधायक हैं sumit kumar singh, Bihar सरकार में मंत्री भी हैं, तो उनका जिस प्रकार से बयान आया है chirag paswan को लेकर के, उनका कहना है कि यह नेता हवा हवाई है और chirag paswan को अब ऐसे भी ये हेलीकॉप्टर मिल गया है, तो अब यह हवा हवाई की तरह बातें करते हैं और हवा हवाई की तरह ही आ, मतलब कि अब ये चुनाव हो जाएगा। और साथ ही एनडीए की जीतने की बातें भी की है sumit kumar singh ने। sumit kumar singh का यह भी कहना था कि जो महागठबंधन है, महागठबंधन जब दो खेमों में लड़ रही है, पिछले बार जब दोनों साथ थी तब तो जदयू की जीत हुई थी, मगर इस बार जब दोनों दो अलग-अलग है तो फिर कैसे जीत होगी। वो तमाम बातें वह समझाते हुए नजर आए। साथ ही यह भी बतलाते हुए नजर आए कि chirag paswan के ऊपर जिस प्रकार से उनकी चीर प्रतिद्वंदी मानी जाती है और चीर प्रतिद्वंदी मानते हैं क्योंकि एक ही जिस लोकसभा से chirag paswan सांसद हैं वहीं उसी लोकसभा में विधानसभा है, तो वहीं से वह विधायक हैं। अब देखने वाली बात यह है कि क्या कुछ होगा आगे की राजनीति में, मगर फिलहाल chirag paswan को जिस प्रकार से हवा हवाई नेता sumit kumar singh द्वारा कहा गया है, और भी कई बयानबाजियां sumit kumar singh chirag paswan को लेकर करते रहते हैं। chirag paswan भी लगातार नीतीश कुमार के ऊपर हमला करते रहते हैं। तो इन तमाम Bihar के पॉलिटिकल अपडेट्स में अभी लगातार रस्साकस्सी जारी है। kusheshwarasthan और tarapur उपचुनाव की प्रचार थमने के बाद बयानबाजियां और भी तेज होगी और अब देखना होगा कि दो नवंबर को क्या कुछ परिणाम आएगा। ये तमाम परिणाम Bihar की राजनीति के लिए बहुत कुछ निर्भर करेगा कि क्या आगे की क्या पॉलिटिकल सेटअप होगा, क्योंकि अगर दोनों विधानसभा अगर चुनाव जीत जाते हैं नीतीश कुमार तो यह माना जाएगा कि उन्होंने अपना सीट बचा लिया है, मगर अगर एक भी सीट अगर यहाँ पर हार जाते हैं नीतीश कुमार तो यह माना जाएगा कि कहीं ना कहीं जिस प्रकार से आरजेडी और जो तमाम लोजपा और तमाम तरह की पार्टियां नीतीश कुमार के ऊपर जिस प्रकार से प्रहार कर रही है, तो अगर एक भी सीट अगर आरजेडी अगर जीत लेती है या कांग्रेस, तो फिर बहुत बड़ी सरकार के ऊपर संकट होगा, क्योंकि उस मनोस्थिति में नीतीश कुमार को काम करना और जिस प्रकार से विपक्षी हमलावर हो रहे हैं और लालू प्रसाद आए हैं, तो और भी तमाम हम पॉलिटिकल अपडेट सुनाते रहेंगे और आगे सुनाएंगे कि किस प्रकार से लालू प्रसाद आने के बाद, लालू प्रसाद के आने के बाद Bihar में राजनीतिक शोरगुल एकदम बढ़ सा गया है। वो तमाम बातें भी हम सुनाएंगे। आप बने रहिएगा Jhakas Bharat के साथ। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।